गुद इवनिंग माई डियर प्लास 11 के प्यारे प्यारे बच्चों वेलकाव टू यर फेवरिट चैनल और गुरु नानक एकाडमि अन पैशन टूटोरियल्स में आप सभी का स्वागत करता हूँ क्लास 11 की फिजिक्स में चल रही बहुत ही इंपोर्टन यूनिट जिसका नाम है बल प्रॉपर्टीज ओफ मैटर के बहुत ही इंपोर्टन भाग जिसका नाम है थर्मल प्रॉपर्टीज ओफ मैटर के चौथे वीडियो लेक्चर में जी हाँ thermal properties of matter इस unit का वो हिस्सा है जो मैंने भी recently शुरू किया है और वो सभी students जो लगातार मेरी video lectures को देखते आ रहे हैं वो बखु भी जानते हैं कि मैं अब तक क्या-क्या चीज़े आपको पढ़ा चुका हूँ इन फैक्ट मुझे कहना चीए कि अब तक मैं क्या-क्या चीज़े cover करा चुका हूँ तो आपको एक बार revise करा लेता हूँ एक बार इन फैक्ट याद लेता हूँ कि thermal properties of matter में हम किसी भी given matter के साथ तालुकात रखने वाली वो सभी properties study कर रहे हैं जिनका रिष्टा heat और temperature के साथ है तो मैंने इस unit के इस भाग के सबसे पहले वीडियो लेक्शर में concept of heat and temperature बढ़ाया था दूसरे वीडियो लेक्शर में बात करेती expansion of solids की और तीसरे वीडियो लेक्शर में बात करेती expansion of liquids की तो फिर बचा क्या very good आपने सही सोचा आज के इस वीडियो लेक्शर में मैं बात करने जा रहा हूँ expansion of gases की और expansion of gases का जो topic है बहुत बड़ा topic नहीं है एक छोटा सा topic है लेकिन important topic है expansion of gases के साथ साथ मैं आज के ही वीडियो लेक्शर में एक नई चीज और शुरू कर दूँगा जिसे हम कहते है concept of specific heat capacity या मुझे कहना चाहिए एक और topic उसी से related जिसे हम कहते है molar heat capacity इस unit के इस भाग के अंदर heat capacity का topic सबसे जादा important माना जाता है क्योंकि आगे चलकर physics में और chemistry में एक unit है जिसका नाम है thermodynamics जी हाँ इस unit के खतम होने के बाद हम thermodynamics की unit शुरू करेंगे उस unit में पढ़ाया जाने वाली बातों को अच्छे से समझने के लिए इन बातों को अच्छे से समझाना ज़रूरी है तो चलिए without any delay सीधा शुरू करता हूँ हमारा आज का topic हमारा आज का video lecture number 16 जी हाँ की 15 video lectures के link मैंने description में डाल दिये उन्हें देखना ना बोले तो चलिए without any delay मैं सीधा शुरू करना चाहूँगा हमारा topic जिसे हम कहते है expansion of gases यानि आज के topic की heading है उस topic का नाम है expansion of gases question यह आता है कि sir आप gases के बारे में बात क्यों कर रहे हो आप solids और liquids के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे है solids और liquids के बारे में सभी बाते मैं से पहले बाले video lecture में कर चुका हूँ और तब हमने ये पढ़ा था कि जब किसी भी solid को या किसी भी liquid को heat किया जाता है तो heat करने से उनका expansion होता है लेकिन थोड़ा सा common sense लगाओ आपको क्या लगता है कि solid, liquid और gas में से सबसे अच्छा expansion किसका देखने को मिलेगा एक बच्चो ने फट से जवाब दे दिया, sun gas का अरे बच्चो gas तो ordinary temperature पे भी expand कर जाती है तो सोचो अगर हम temperature rise करेंगे तो gaseous state का expansion solid और liquid state के comparatively कितना अच्छा observe करने को मिलेगा क्योंकि gaseous state में जो particles होते हैं वो काफी ज़ादा dependent होते है temperature पे तो एक बच्चा बोला मतलब आप यह कहना चाहते हो कि solid state और liquid state के अंदर जो particles हैं उनका expand होना क्या temperature पे depend नहीं करता है उनका expand होना भी temperature पे depend करता है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं करता क्योंकि और भी factors है जो matter करते है nature of the substance भी matter करता है वो चीज़ यहाँ भी matter करेगी लेकिन फिर भी हम यह मांगे चलते हैं कि coefficient of volume expansion जी हाँ यह शब्दा आपने पहले भी सुना है alpha, beta और gamma coefficient of linear expansion जिसे alpha कहा जाता है coefficient of area expansion जिसे beta कहा जाता है coefficient of volume expansion जिसे gamma कहा जाता है तो gases के case में हम यह मांगे चल रहे हैं कि volume expand कर रही है और gases के case में जो volume expand करती है तो definitely वो temperature depend करती है कैसे depend करती है और इसमें क्या सीखना है वो सुनो तो मैं बताना चालना आपको बहुत important बात in case of gases, temperature का बदलाब करने पर, volume का बदलाब होता है, अच्छी तरह से आपने class 11th की chemistry में जरूर पढ़ा होगा और जिस chapter में आपने पढ़ा है, उस chapter का नाम है states of matter, ये बात आप अच्छी तरह जानते हो, class 11th के प्यारे प्यारे बच्छों और इस equation को physics में पढ़ें या इस equation को chemistry में पढ़ें, इसे कहा जाता है ideal gas equation, तो अगर मैं कहता हूँ कि let the बदलाब, मैं आपके लिख रहा हूँ, let delta V be the volume का बदलाब, माल लेते हैं कि delta T is the temperature का बदलाब and delta V be the volume का बदलाब at constant pressure P, at constant pressure P, at constant pressure P, so therefore we may write, हम लिख सकते हैं, एक बच्चा बोला क्या, कि P delta V is equal to nr delta T, ये बन जाती है equation number 2 और ये बन जाती है equation number 1, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जो बात मैं हूँ बता रहा, उसे बड़े ध्यान से हैं सुनना, देखते हैं क्या आपको है समझ आ रहा, तो अगर मैं equation number 2 को equation number 1 से divide करूँ, तो मुझे प्रात होता है P delta V is equal to nr delta T, divided by P V is equal to nr T, cancel, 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 और cancel, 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 तो मुझे प्रात हुआ delta V, bata V is equal to delta T, बटा T और मैं कह सकता हूँ और मैं कह सकता हूँ कि डेल्टा V is equal to V डेल्टा T बटा T मेरे प्यारे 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 class 11th के बच्चो एक बच्चा है था सर इससे क्या पता चला क्या पता चला बताता हूँ अब देखो यहां मैं लिख रहा हूँ हम औरेडी हम औरेडी पढ़ चुके हैं हम औरेडी पढ़ चुके हैं हम औरेडी पढ़ चुके हैं क्या पढ़ चुके हैं कि वॉल्यूम में आने वाला बदला is directly proposed to डेल्टा T होता है और वॉल्यूम में आने वाला बदला is directly closer to V होता है so therefore हम लिख सकते हैं कि delta V is directly closer to V delta T और हम कह सकते हैं कि delta V is equal to gamma gamma V delta T यहां मैं simple सब्दों में कह सकता हूँ कि हमारे पाश आगे आपका delta V यह हमारे पाश आगे हैं V delta T तो V delta T और divide by delta T यहां हम लिख सकते हैं 1 upon gamma यह gamma नीचे आगे है is equal to V delta T बटा V जड़ा गौर से फ़र देखिए so V delta T V delta T बटा V यहां इक बड़ किये नहीं V delta T नहीं इसको correction कर लेता हूँ थोड़ा से मिश्टे को रहा है मैं इससे मिलाने की कोशिश कर रहा हूँ तब जाके बाद बनेगी तो हमारे पाश आ रहा है यहां आगे आपका 1 upon gamma is equal to V delta T बटा delta V बिल्गूर से पहरे नहीं इस लिखा था तो यहां से मेरे को प्रात होता है 1 यह लो T है यह T यहां आ गया T is equal to V delta T बटा delta V और V delta T बटा delta V की जगा 1 upon gamma पुट करता हूँ अगर गर 1 upon gamma कुट करता हूँ तो we get we get we get क्या we get T is equal to 1 upon gamma T is equal to 1 upon gamma पहले एक बार देख लो जो मैंने आप बोर्ड पे किया मैं कहता हूँ इसे घूर लो एक बार जो मैंने है कराया अगर वो आपको है समझ आता तो जो मैं सिखाने जा रहा हूँ वो आपको पता चल रहेगा त्यारे त्यारे 11th class के बच्चो whatever I have done on the board I want each one of you to please pay attention ये T is equal to 1 upon gamma या फे या फे इस रिष्टे को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ वी में री राइट क्या कि T is equal to 1 upon gamma और gamma is inversely proportional to T यानि temperature बढ़ाएंगे तो gamma कम होगा temperature बढ़ाने पे gamma कम होगा यानि हम simple सब्दों में कह सकते है that coefficient of volume elasticity coefficient of volume elasticity coefficient of volume elasticity depends on temperature depends upon temperature ये साबित हो रहा है कि solids और liquids के case में इतना temperature से फरक ना पढ़ता हो लेकिन gas के case में किसी भी gas के volume में आने वाला बना temperature पे depend करता है ये बात मैंने इस topic को शुरू करने से पहले ही कह दी कि एक बार को हम ये मान के अगर चलें कि temperature को बढ़ाने से solids के case में होने वाला expansion आखों से इतनी जल्दी नजर नहीं आएगा क्योंकि अगर ऐसा होता ना तो हमारी kitchen में रोज आए दिन हमारे घर में पढ़े होई सभी बरतन expand हो ले होते तो हमें ऐसा बहुत जादा significantly देखने को नहीं मिलता लेकिन gases के साथ मामूली से मामूली temperature के बढ़ाव से भी एक अच्छा खासा expansion देखने को मिलेगा तो coefficient of linear expansion आपके solids के लिए अपनी केबल है coefficient of area expansion आपके solids और liquids दोनों के लिए अपनी केबल है और volume expansion मैं कहता हूँ तीनों के लिए अपनी केबल है लेकिन सबसे अच्छा अगर volume में बदला आ सकता है खास करके solids, liquids और gases में से अगर एक कुछ चुना जाए तो सबसे अच्छा expansion of volume अगर कहीं देखने को मिल सकता है तो वो है gases और मैंने प्रूफ किया कि आपको साब पता चल रहा है that coefficient of volume expansion here comes out to be dependent on temperature which means कि जैसे जैसे temperature बढ़ेगा वैसे वैसे gamma कम होगा which means कि जैसे जैसे temperature बढ़ेगा वैसे वैसे गामा कम होगा जैसे जैसे temperature बढ़ेगा वैसे वैसे गामा कम होगा मतलब coefficient of volume elasticity temperature पे डिपन करता है अब इस चीज़ का question कैसे आता है इस चीज़ का question exam में आता है ति show that यहां के question आता है show that coefficient of volume elasticity पेपर में question आ सकता है show that coefficient of volume elasticity यानि volume elasticity is dependent on temperature अगर आपके exam में ये सवाल आता है तो इस सवाल के जवाब में आपको वो सब कुछ लिखकर आना है जो इस समय बोर्ड पे रिखावा है जी हाँ मेरे प्यारे प्यारे 11th class के बच्चो ये एक छोटी सी चीज़ थी लेकिन important थी खास करके expansion of gases के topic में अब मैं इस वीडियो के माध्यम से इस topic के खात्मा का एलान करते हुए एक नई topic की शुरुवात छेर रहा हूँ मतलब सर आप कहना चाहते हैं कि expansion of solid, expansion of liquid और expansion of gas का topic खतम हाँ बच्चो expansion of solid, expansion of liquid और expansion of gas का topic खतम अब हम शुरू कर रहे हैं हमारे इसी unit का एक और नया topic जो पुरानी बातों से related है और कुछ नई बातों को सीखने में हमारी मदद करेगा हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा topic जिसे हम कहते हैं the concept of specific heat सवाल यात है sir why are you starting this topic यह topic शुरू करने के पीछे बजह यही बाला topic है पता है क्योंकि मैंने आपको भी थोड़ दिर पहले क्या बताया कि अलग-अलग state of matter के expansion को अगर हम study करते हैं तो solids, liquids के comparison में gases का expansion बहुत अच्छे से observe हो जाता है लेकिन gases की अगर मैं बात करूँ तो आपको क्या लगता है कि सारी gases क्या एक सार एक जैसा expansion चो करेंगी नहीं obviously बात है कोई gas हो सकता है बहुत जल्दी expand कर जाए और नहीं सिर्फ gas की ही बात क्यों करूँ हम liquid की भी बात कर सकते हैं यहां पर मैं किसी भी state of matter के बात करूँ तो question यह आता है कि sir if you try to change the temperature of any given matter अगर आप किसी भी given matter के temperature को change कर रहे हो तो उसमें आने वाला expansion क्या हर matter का एक जैसा होगा तो answer है नहीं तो फिर भाई अगर आप हर एक matter के expansion को steady कर रहे हो और आप उपर से ये भी कहा रहे हो कि सबका expansion अलब होगा तो उनका expansion depend किस पर करेगा जो एक factor हमने अभी तक जिक्र नहीं किया है या एक ऐसा factor जिसके बारे में बताना जरूरी है जिस पर ये बात depend करती है कि कोई भी matter temperature देने पर या heat देने पर कैसा प्रभाव सो करेगा या कितना expand होगा उस characteristic को कहा जाता है या उस चीज़ को कहा जाता है nature of the material और nature of the substance कि उस substance का nature कैसा है अब वो कौन सी property है जो उसके nature को निर्धारित करती है वो कौन सी property है जो ये बताती है उसका nature क्या होगा उस property को कहा जाता है specific heat of that particular matter एक बच्चा गोला मैं कुछ समझा नहीं example देके बताता हो अगर suppose करो मेरे पास एक लकडी का तुकड़ा है और मेरे पास एक लोहे का तुकड़ा है मैंने लकडी के तुकड़े का एक ग्राम का पीस लिया और लोहे के तुकड़े का एक ग्राम का पीस लिया दोनों को एक ही समय पर heat देनी चुरू करी क्या आपको लगता है कि दोनों एक समय पर बराबर की heat देने पर बराबर गरम होगे और विसी बात नहीं हो सकता है कि लोहे का तुकड़ा जो कि metal है जल्दी heat अप कर जाए as compared to लकड़ी का टुपड़ा इसका मतलब the amount of the heat that will be required to raise the temperature of both the substances by 1 degree Celsius मतलब जो heat की requirement होगी उनका temperature बढ़ाने के लिए क्या वो heat दोनों में बराबर होगी नहीं उसी को कहा जाता है specific heat एक बच्चा जैता सरा आपने तो मतलब भी समझा दिया फिर आप गोड़ में समझाओगे क्या अब सुनो मैंने मतलब समझाया थोड़ा और detail में बताता हो ध्यां दीजेगा हम शुरू करने जा ले है हमारा बहुत ही प्यारा topic जिसे हम कहते है concept of specific heat तो सरा expansion of gases की heading को मिटा देते हैं मैंने expansion of gases की heading को मिटा दिया और expansion of gases की heading को मिटा कर मैं simple शब्डों में यहां पे लिख सकता हूँ आपको बताने जा रहा हूँ या simple शब्डों में तो हूँ आपको सिखाने जा रहा हूँ इसे हम कहते हैं concept of heat capacity या concept of specific heat concept of specific heat एक topic ये कराऊगा और इसी के साथ साथ एक और topic कराऊगा molar heat capacity क्या फरत है तुनों में आपको अभी समझा रहेगा what is the difference between both of them what is the difference between specific heat and molar heat capacity ये एक important topic है सबसे पहले बात करता हूँ specific heat की specific heat किसे कहा जाता है या simple शब्दों में आपको बताना चाहूँ कि specific heat capacity का मतलब क्या होता है specific heat capacity उस quantity उस quantity of heat को कहा जाता है उस quantity of heat को कहा जाता है which is required I repeat my sentence which is required to raise the temperature I repeat my sentence which is required to raise the temperature of unit mass of unit mass of a given substance by one degree Celsius यानि एक degree Celsius से किसी भी substance के unit mass का temperature बढ़ाने के लिए जो heat की requirement होगी उस heat को कहा जाएदा specific heat capacity for example सुनेंगे ध्यान से let us consider मेरी बात बहुत ध्यान से सुनेंगे let us consider a substance of mass M let us consider a substance of mass M जिसे जिसे heat किया जा रहा है let Q be the amount of heat supply let Q be the amount of heat supply यानि जो heat supply कर रहे है वो से Q बाल रहते है then therefore we may write हम लिख सकते है that delta Q is directly proportional to M होगा एक बच्चा बोला मैं इस बात का कुछ मतलब नहीं समझा आप common sense लगाओ 1 gram का लकडी का टुपड़ा warm करना जाधा असान है या 1 kg मतलब या आप 1 kg लकडी का टुपड़ा या अगर आप किसी चीज़ मास बढ़ा दोगे then this delta q depends on the mass of that substance जो substance का mass जादा होगा उसको provide के जाने वाली heat जादा होगी यानि मैं लिख सकता हूँ या simple चब्दों में लिख सकता हूँ therefore हम लिख सकते हैं I repeat my sentence हम लिख सकते हैं या मुझे कहना चीए हम बोल सकते हैं कि ज्यादा mass होने पर ज्यादा mass होने पर ज्यादा mass होने पर ज्यादा heat is required ज्यादा mass होने पर ज्यादा heat is required बिल्कुल सही बाग अब सवाई हो जाता है सर अगर आपको किसी चीज का temperature raise करके कुछी degrees तक लेके जाना है अगर मालो कोई चीज room temperature पे है और मुझे उसे 25 degree Celsius से 30 degree Celsius पे लेके जाना है तो 25 degree Celsius से 30 degree Celsius से 5 degree का फराग है लेकिन अगर मैं कहूँ कि नहीं मुझे 25 से 45 जाना है तो यार 20 degree का फराग है अगर जादा degree आपको अचीव करने है तो heat भी जाना नहीं पड़ेगी ये जादा degree का मतलब क्या है जादा degree का मतलब है temperature difference यानि हम कह सकते हैं also delta Q is directly proportional to delta T combining both of them we may write हम लिख सकते हैं कि delta Q is directly proportional to n delta T और delta Q is equal to आपका S S M delta T where S is constant called as specific heat called as specific heat capacity यानि अगर मैं M को unit मान लो और delta T को 1 degree Celsius मान लो तब delta Q is equal to S मेरे प्याले प्याले 11th class के बच्चों एक बार नहीं मैं कहा हूँ दो बार भूर लो जो बात मैंने अब तक है पड़ाई उसे अच्छे से देख लो सामने लिखी बात के basis पे इस बात को बहुत आसानी से समझाया जा सकता है कि specific heat of any given substance is equal to that amount of heat required to raise the temperature of unit mass of a substance by 1 degree Celsius यानि अगर किसी भी given substance का mass unit है 1 gram है for example और आपको उसके temperature में बदलाव भी 1 degree का लेकर आना है तो ऐसा करने के लिए जो heat आपकी खर्च होगी उसे कहा जाएगा specific heat capacity या simple शब्दों मैं कहूँ heat capacity अगर मैं इसकी unit की बात करूँ पहले इसका फर्मा बना लेते हैं so therefore if delta q is equal to s m delta t then मेरे प्यारे प्यारे बच्चो s is equal to delta q upon m delta t यानि अगर मैं unit की बात करूँ तो delta q के लिए आता है calories per gram per degree Celsius मेरे प्यारे प्यारे बच्चो 11th class के बच्चो this comes out to be the unit of specific heat capacity है मेरी आप से गुजारिश कि जो board पे है लिखा उस पे दीजिए पूरा ध्यान ताकि ना हो मेरा कोई बच्चा जरा भी किसी बात से परिशान so ये चीज आपके लिए समझना बेहर जरूरी है अगर आपको ये formula समझ आ रहा है तो समझो आपको बहुत कुछ clear हो रहा है लेकिन क्या सिर्फ specific heat के बारे में बताने से काम चल जाएगा मेरा जबाब है नहीं मतलब सिर्फ specific heat के बारे में बताने से काम नहीं चलेगा क्योंकि मैंने heading लिखी है specific heat के साथ साथ molar heat capacity आओ इसका जितन करते है क्या होती है molar heat capacity specific heat capacity का symbol अगर small s होता है तो molar heat capacity का symbol capital c होता है अब दोनों में फरक क्या है और दोनों में रिष्टा क्या है वो अब मैं आपको बताऊँगा ये topic की शुरुआद करके क्योंकि specific heat के बारे में मैंने बता दिया है एक बच्चा कहता है सर क्या फरकूँगा जाने से जादा specific heat में और molar heat capacity में एक शब्द molar ही तो है जो दोनों गया बात तो सही है एक शब्द molar ही है तो दोनों गया इसका मतलब कि अगर मैं कहता हूँ कि the amount of the heat required to raise the temperature of one mole अब मैं one mass नहीं बोलूँगा one gram नहीं बोलूँगा मैं unit mass नहीं बोलूँगा unit mass के temperature को बढ़ाने के लिए जो heat चाहिए उसे तो कह देंगे specific heat लेकिन one mole के temperature को बढ़ाने के लिए जो heat चाहिए उसे हम कह देंगे molar heat capacity बिल्कुल सही आपने सुना बिल्कुल सही आपने सोचा एक बार फिर भी बोल पे मैं कहता हूँ नज़र डाल ली दिये ताकि ना हो मेरा कोई बच्चा जरा भी परिशान अगर आप देंगे पूरी attention है मेरी guarantee नहीं आएगी आपके जीवन में कोई भी कभी भी कैसी भी tension और अब जब मैंने आपको कह दिया है कि आपको नहीं होगी कोई tension तो simple सी बात है अब जो मैं बताने हुँ जा रहा उस पे आपको देनी होगी अपनी पूरी attention तो चलिए molar heat capacity के बारे में आपको बताता हूँ यहाँ पे जो मैंने लिखवाया था उस सब को मैं मिटाता हूँ लेकिन इनी बातों का इस्तमाल करके आपको molar heat capacity के बारे में पढ़ाऊँगा मेरे प्यारे प्यारे 11th class के बच्चों So what is molar heat capacity याई simple शब्दों मेरे लिखू यहाँ पे कि molar heat capacity का मतलब क्या है molar heat capacity का simple सा मतलब है The amount of heat The amount of heat required The amount of heat required to raise the temperature The amount of heat required to raise the temperature of one gram mole of a given substance of a given substance यानि कोल भी हमारे पास given substance है उसके एक gram mole का ताकमान by one degree Celsius बढ़ाना है is called as is called as molar heat capacity या molar specific heat is called as molar heat capacity denoted by capital C capital C मेरे प्यारे प्यारे बच्चों capital C से इसे denote कि आता है अब इसका formula क्या होता है सुनेंगे मेरी बार molar heat capacity बहुत important है बार molar heat capacity that is C is equal to M into S होता है M into S में यह हो गया molar heat capacity यह हो गया molar heat capacity यह हो गया molecular mass यानि किसी भी substance का molecular mass molecular mass of a given substance molecular mass of a given substance और यह हो गया specific heat of a given substance यानि specific heat of a given substance अब कैसे इस चीज़ को derive करेंगे तो मैंने आपके रेखा let there be a given matter एक हमारे पास given matter है let there be a given matter of mass M and molecular mass and molecular mass M so therefore number of moles सुनो जहान से पहले number of moles is equal to given mass upon molecular mass अगर number of moles is equal to given mass upon molecular mass होता है that is number of moles N is equal to छोटु M बटा capital M हुआ और छोटु M is equal to N into capital M हुआ एक बच्चा कहता है अब छोटु M ता क्यातर होगे आप देखो क्या करेंगे यहां मैं लिख रहा हूं आप सुनो ध्यान से हम जानते हैं हम जानते हैं कि delta Q is equal to M S delta T होता है हाँ वाई होता है so therefore S is equal to delta Q बटा M delta T होगा हाँ वाई होगा अब S is equal to delta Q बटा M delta T में M की value को अगर मैं यहां पुट करता हो तो मुझे प्रात होता है S is equal to delta Q M, M तेरी जड़ा M multiplied by capital M और साथ में delta T तो S into capital M is equal to delta Q by N delta T this S into M this S into M is called as molar heat capacity therefore capital C is equal to 1 upon N multiplied by delta Q by delta T मेरे प्यारे प्यारे क्लास 11 के बच्चों हूँ मैं कहता कि जो है मैंने बताया उसे एक बार अच्छे से देख लीजिए मैं कहता हूँ अच्छे से गूर लीजिए यह चीज बहुत important है इसे कहा जाता है यारी simple सब्दों में कहूँ this is the expression rather बुझे कहना चाहिए this is the formula this is the expression of molar heat capacity मैं कहता हूँ कि गूर लीजिए मैं कहता हूँ कि देख लीजिए यह चीज है बहुत important क्योंकि मैंने आपको है समझाई और I hope है मुझे भरोसा कि आपको समझाई so please इकमान बूर्ड पे जो जो चीजे मैंने अब तक आपको है बताई या जो जो चीजे मैंने अब तक है आपको सिखाई है मुझे उमीद मेरे हर एक बच्चे को अच्छे से समझाई है क्या यह सिर्फ gases के लिए applicable है क्या आप specific heat का जिकर solids के लिकुट के लिए नहीं कर सकते है solids की भी specific heat होती है example मैंने solids का दिया था लकरी का टुपड़ा और लोहे का टुपड़ा भूल गए क्या तो solids की specific heat होती है liquids की भी specific heat होती है तो आज के इस पूरे वीडियो लेक्चर में वाल्यूम का expansion of gases का topic मैंने उठाया उसको उठाते हुए उसे खतम कराया उसे खतम कराते हुए आपको मैं यहां तक लाया लेकिन यहां पे लाकर मैंने अब इस बात को यही है ठेराया क्योंकि अगली बात अगले वीडियो लेक्चर में मैं शुरू करूँगा मतलब मैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में जो topic शुरू करूँगा that will be going to be the topic of effect of temperature on the specific heat of solids yes इसका तो आज जिक्र कर दिया तो solids के साथ, liquids के साथ और ऐसी क्या चीज़े है जो हमें जानने है यानि specific heat का topic अभी खतम नहीं हुआ है ये काशी लंबा चलने वाला topic है क्योंकि इसका जिक्र इस unit के लावा आने वाली अगली unit thermodynamics में भी होगा so मेरे प्याले प्याले बच्चो आपने आज बड़ी patient से मेरी बातों को सुना आपने अपने जीवन का कीमती वक्त दिया आपने अपनी attention दी बाकी चीज़ों को पूरी ध्यान से समझा उठ सब के लिए मेरी तरफ से आप सभी का तहए दिल से शुक्रिया so my dear students अगर आप 11th class के बच्चे हैं और आप ये चीज़ों को बहुत सीरियसली समझते हैं तो ये बात सिर्फ आप तक नहीं रहनी चाहिए सीमित सब को मिल जानी चाहिए जितने भी आपके दोस्तों साथ ही है I just want each one of you so please maximum से maximum दोस्तों के साथ मेरे वीडियो लेक्चर को शेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कॉमेंट कीजिए लाइक कीजिए और सबसे ज़दा इंपोर्टन मैनत बरकरार रखिए फिर से एक बार लॉट क्या हूँगा एक नए बीडियो लेक्चर में नया टॉपिक आगे बढ़ाऊँगा और यूनिट को आगे बीड़ा हुआ फिर से आज के इस बीडियो लेक्चर को देखने में जो आपके अपना कीजिए वग दिया उसके लिए मेरी दरब से आप सभी का तह दिल से शुक्रिया थैंक यू